हाँ जी CA final के सभी students कैसे हो आप सब तो आपका बहुत-बहुत स्वागत है compact batch के अंदर यह batch जो कि हमने 25 गंटे के अंदर सारा SPOM का सलेवस खतम करने की कसम खाई है इस batch के अंदर आगली बात मैं दुबारा बोलूँगा कि वो सभी students जो conceptual batch लेना चाहते हैं वो इसमें से कभी भी shift उसमें कर सकते हैं मेरी टीम से contact करवा के उसमें shifting जो भी हो appropriate करवा सकते हैं क्योंकि आप IBS अगल देना चाहते हैं तो आपके लिए conceptual batch बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि IBS का level बहुत ज़्यादा आप होने वाला है तो चलिए आज हम शुरू करते हैं board meeting and its powers अभी त चेप्टर की appointment of directors वोता section 149 से लेकर 172 तक और इस section की शुरुवात होती है इस chapter की शुरुवात होती है 173 से लेकर और यह जाता कहां तक है यह section यह जाता है section 193 तक चाहिए तो चलिए जी शुरू करते हैं क्या कहना चाहता है on board meeting & its powers सबसे पहले 173 जो है frequency of board meeting के बारे में बताता है को to board meeting सुलमें कितनी बार होनी चाहिए सॉल में लिखा है कि साल levar ने चाहिए चार board meeting अच्छा word लिका every year year का मतलब ना लिखाऊ उट उट इयर का मतलब calendar year लिखा जाता है यह कहां लिखा यह लिखिया है general closet में ठीक है तो year का मतलब कुछ ना लिखा हो तो calendar year लिया जाता है तो इसका मतलब एक calendar year में चार board meeting होनी चाहिए and किसी भी meeting के बीच का gap 120 दिन से जाता नहीं होना चाहिए इसके अलावा हर company की पहली board meeting within 30 days of the incorporation हो जानी चाहिए विदिन 30 days of the incorporation हो जानी चाहिए clear होगे इतनी बात भी चले पर जैसे मैं section 8 companies की बात करता हूँ तो section 8 companies में एक change है वो क्या है कि वहाँ पर six calendar months के अंदर एक meeting करना जरूरी है कितना six calendar months के अंदर एक meeting करना जरूरी है परन्तो section 8 companies को ये exemption तब मिलेगी जब उन्होंने section 137 और 92 का कोई भी default ना किया हो ठीक है जी अब यहाँ पर एक analysis में चीद देख लिजेगा यह तो यह company का अगर जर्म एक September 2018 को हुआ है तो विल इट भी पॉसिबल के इस calendar यह 2018 में इसकी चार बोर्ड मीटिंग हो जाए नहीं तो फिर यह तो गलत हो गया non compliance हो गया नहीं हुआ क्यों क्योंकि law ने लिखा है year के अंदर चार बोर्ड मीटिंग होनी चीए year का मतलब है January से December जब company का incorporation first September को हुआ है तो January to December तो आये ही नहीं ना वो तो 2019 में बनेगा ठीक है तो company यहां तुम्हें एक चीज इंशेवर करनी है वो क्या कि दो बोर्ड मीटिंग का gap 120 दिन से जादा मत हो बस इतना सजहान रखना है तो यानि कि क्या यह meeting valid है अगर पहली बोर्ड मीटिंग 30 दिन के अंदर होती है और अगली बोर्ड मीटिंग 29 दिसंबर को हो जाती है तो क्या यह valid है बिल्कुल valid है कोई भी दिक्कत नहीं है ठीक है ना क्योंकि calendar यह तो अगले साल से शुरू होना है ठीक है और आगे बढ़े उसके बाद क्या आई एफसी companies में exemption है वो क्या इने पहली बोर्ड मीटिंग कब तक हैल्ड करनी है विदिन 60 देज ऑफ दा इनकॉर्परेशन और उसके बाद एक बोर्ड मीटिंग करनी है इन इच हाफ ऑफ दे केलेंडर यह यानि के हर छे माईने के अंदर एक मिटिंग करनी है किन की बात कर रहे है आम आए फ से कंपनी की या फसी प्राइवेट हो या पब्लिक हो दुनों के लिए अपलाए होता है चिके जी यहां पर एक सेकरेटेरियल स्टेंडर लगता है जो कहता है कि कंपनी शाल होल्ड एकलिस फोर बोर्ड मिटिंग इन इच केलेंडर यह विदा मैक्सिमम इंटरवल आफ 120 दे सेобще Minsan कैंडर होता है तो यहां पर सेकरेटेरियल स्टेंडर में क्लेरिगेशन दे दी गई है कि इयर का मतलब केलेंडर यह रूत है ना भी देते तो हमें पैता था फिर उसके बाद bul बात कर रहे हैं जिनके अन्दर के वल एक डारेक्टर होता है यहां पर की जा रही है जहां पर बूर्ड मीटिंग करने की ज़रूद मीटिंग करेंगे कैसे यह की डिरेक्टर है तो मीटिंग कैसे होगी तो यह तो वही हो गया हिसाब किताब हो गया कि मैं सुबह शीशे के सामने अपने आपको देखा और मैंने का पोपली बड़ा स्मार्ट लग रहा है और क्यों आज अकेली जहां अकेला डारेक्टर होगा तो इनकी बूर्ड मीटिंग का प्रोसीजर अलग है सेक्शन 122 में दिया हुआ यह क्या करते हैं कि केवल बूर्ड मीटिंग के मिनिट्स के अंदर जो है रेजलूशन वो लिख देते हैं और यहां पर डेट डाल देते हैं बस उसे ब असी अधर ऑडियो विज्वल ऑडियो प्लस विज्वल होना चाहिए केवल ऑडियो से नहीं चलेगा ठीक है मोड के तुरू भी हो सकता है फिर उसके बाद सेंट्र गवर्मेंट ने कुछ रूल्स बनाए हुए हैं दे आर कॉल्ड एस रूल नंबर 3 के अंदर जो व्यक्त क हैं बोर्ड मीटिंग को कंडक्ट करने के लिए को कौन-कौन से रूल से चलिए देखने शुरू करते हैं जी जो दो रेलेवेंट डूल है मैं बताता जा रहा हूं पड़ेगा कि आउडियो वीडियो में कोई फेलियर ना हो बहुत ज्यादा रेलेवेंट नहीं है दूसरा चाहिए चेयर पर्सन एंड कंपनी सेकरेटरी को ड्यू केर एंड रीजनेबल केर एक्सराइस करनी पड़ेगी क्या कि मीटिंग का सारा मैटर जो है वह सेवगार्ड रहें पता पता लगा मीटिंग लीक और यह जूम कॉल पे चल रही है ऐसा नहीं होना चाहिए अवेलेब उसके बाद उनको ध्यान रखना पड़ेगा कि मिनेट्स बनाने के लिए सारी मेटिंग्स जो है वह प्रॉपर रिकॉर्ड हो रही है फिर उन्हें इंशोर करना पड़ेगा कि प्रॉपर जगा पे यह पूरी रिकॉर्डिंग को हम लोग सेफ कर रहे हैं स्टोर कर रहे हैं आगे और बढ़ते हैं अजी यह बहुत रेलेवेंट है उन्हें इंशोर करना पड़ेगा कि कोई भी और डारेक्टर अधर देन दा कंसर्ण व्यक्ति अधर देन दा कंसर्ण डारेक्टर्स वगरा वो मीटिंग को ना तो एक्सेस कर पा रहा है ना मीटिंग को अटेंड कर करता रहा है कोई भी और व्यक्ति अधर देन दा कंसर्ण डारेक्टर वो मीटिंग को अटेंड नहीं कर सकते हैं चिक है बड़ एक चीज है अगर माल लिजे कोई फिजिकल हेंडिकेप्ड या डिफरेंट्ली एबल्ड व्यक्ति है तो वो बोडव डारेक्टर को रिक्वेस्ट कर सकता है कि उसके साथ किसी और को आने दिया जाए तो बोडव डारेक्टर अगर चाहे तो उसे परमीशन द डारेक्टर को भी जाएगा गेटिंग उसके बाद नोटिस अफ दमीटिंग शल इनफॉर्म रिगार्डिंग दा ओप्शन सभीलेबल टू पार्टिस्पेट थू दू वीडियो कॉंफरेंसिंग द्यान रखना वर्डेशन नोटिस अफ मेटिंग ने जरूर लिखा गया हो उसके जो कि मीटिंग को वीडियो कॉनफरेंसिंग वगरा के घ्रभ अटेंड करना चाहता है तो शल कम्यनेकेट इंटेंशन dûर शेयर पर सवाइन पनया कढूं compete कब देनी पड़ेगी यह करना पड़ेगा आपको कब at the beginning of the calendar year और यह जो declaration है यह valid रहेगी पूरे calendar year के लिए तो आपको पूरा हिसाब किताब जो भी आप जहां भी घुमने जा रहे हो जो भी है पूरे calendar year के शुरू में बता देना कि आप कहां कहां घुमने जाना चाहते हो या जो भी करना चाहते हो मत्तब कौन-कौन से मीटिंग आप इस तरीके से अटेंड करना चाहते हो ठीक है जी आगे फिर कहता है कि अगर मानली जी अगर आपने अगर मानली जी आपने कोई information नहीं दी कि मैं वीडियो कांफरेंसिंग के तो इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब यह होगा कि आप परसन इन परसन ही आएंगे मीटिंग के अंदर फिजिकल प्रेजेंट होगे चिक है उसके बाद जब भी मीटिंग शुरू होगी ना तो सब आप से पहले चियर परसंसाब क्या करेंगे एक रूल कॉल देंगे रूल कॉल मतलब याद है कि बच्पन में क्लास के अंदर अटेंडेंटेंस लगती थी मैडम कैती थी रूल नमबर बन रूल नमबर टू आप के तते प्रेजेंट बहुस्स ऐसा ही यहां पर चियर परसन ही रोल्ल कॉल ली जाएगी किसके दौरा चयर्फरसन के द्वारा जहां पर हर डारेक्टर जो है जो भी मीटिंग कर रहा है वो नाम बताएगा अपने लोकेशन बताएगा उसे एजेंडा मिल गया है यह बताएगा एक declaration देगा कि उसके अलावा कोई भी और उस मीटिंग को अडेंड नहीं कर रहा है चीक है जी और आगे बड़े रोल कॉल होने के बाद अब क्या होगा चेयर परसंद सहाब हो गए या फिर और कंपनी सेकरेटरी सहाब हो गए देशल इंफॉर्म दबोर्ड अबाउट नेम ऑफ परसंद अधर देन दर डारेक्टर हुआ प्रसेंट फोर सेड मीटिंग यानि कि एक तरीके से यह बताया जाएगा कि कौन-कौन से ड और कंफर्म करेंगे एंड कंफर्म देट रिक्वाइड कोरम से बन सकता है चलिए आप सवाल उठा कि जो डारेक्टर वीडियो कौनफरेंसिंग के थ्रू अटेंड कर रहा है क्या वो कौरम में काउट होगा बिल्कुल होगा कमाल करती जान मांगे होती डारेक्टर पार्ट अब उसका रेलेवेंस नहीं है पहले हुआ करता था अमेंड मेंड मेंड आ गई इसका रेलेवेंस खतम हो गया है बड़ यह लाइन आज भी लिख्यों है हटा सकते है फिर फिर कहता है चेयर परसंट चैलेंच और कि कोरम जो है थ्रू आउट दा मीटिंग रहेगी के वल ब रिस्पेक्ट तो एवरी मीटिंग कंडुक्टेट थ्रू वीडियो कंफरेंसिंग और अधर और आद्यो विज्वल मींस ऑथ्राइज अंडर डिस रूल्स हां जी यह बड़ा रेलेवेंट है क्याता है अगर मान लीजे मीटिंग हो रही है सारे सारे वीडियो क्या जाएगा देखो ऐसा है कि आपने नूटिस अफ दा मिटिंग दिया होगा जब आपने नूटिस अफ मिटिंग दिया होगा तो आप नूटिस अफ मिटिंग में लिखते हो कहां जी इस दिन मिटिंग होगी इस लोकेशन पर जो नोटिस के अंदर आपने लोकेशन मेंशिन की है वो वेन्यो अफ दा मीटिंग कंसीड़ गया जाएगा तो चाहे सारे वीडियो कान्फरेंसिंग के तुरू अटेंड कर रहे हो मुझे इससे कोई मतलब नहीं है तो यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ यह दा शेडियूल वेन्यू अफ दा मीटिंग एस सेट फॉर्थ इन नोटिस कन्वीनिंग दा मीटिंग शेल बीटीम टुबी दा प्लेस अफ सेट मीटिंग चीक है बास यह जो ब्लू में है अंडरलाइन कर देना यह इंपॉर्टेंट है फिर अब मीटिंग के अंदर ना कई आपक इसा रजिस्टर ऐसे ही अभी हम 184 में रजिस्टर करेंगे 188 में रजिस्टर करेंगे तो फिर वो सारे रजिस्टर जो कि रिक्वाइड टुबी प्लेस इंद बोर्ड मीटिंग है तो अगर मेंबर वीडियो कॉन्फरेंसिंग के थ्रू अटेंड कर रहे हैं तो क्या होगा फिर क्या होगा तो कहता है यह सारे रजिस्टर कहां केप्ट किये जाएंगे शल्बी प्लेश एड़ शेडियूल वेन्यू जो कि नोटेस अब दा मीटिंग में लिखा हुआ है और माल लीजे कई बार इन मीटिंग्स को साइन इन रजिस्टर पर साइन करने के ज़रूरत प कि अगर माल लीजे डिरेक्टर किसी कॉंट्रेक्ट में इंट्रस्टेड है सेक्शन 184 में हम पढ़ेंगे तो फिर वो रजिस्टर के अंदर मेंशन करनी होती है चीज चीज और रजिस्टर को साइन भी करना होता है तो आब वो वीडियो कॉन्फरेंसिंग के थ्रू है तो बस वो यह बात बोल देगा कि मेरी कंसेंट है बास यह रिकॉर्ड कर ली जाएगे देट सर्थ यह माना जाएगा कि उसके साइन हो गए है तो फिर हर व्यक्ति पहले अपना नाम बताएगा कि मैं यह बूल रहा हूं किसे भी आईटम आफ बिजनस पर बोलने से पहले फिर उसके बाद उसके बाद अगर माल लिजिए डारेक्टर के बोलते बोलते कोई उसकी स्टेटमेंट आटक गई जैसे वह चैर परसन या फिर कंपनी से करेटरी उसे कह सकते हैं कि यार दुबारा बोल एक बार दुबारा से रिपीट कर यह पॉइंट भी एम से क्यू में आ सक चैर परेक्टर के नाम बताएंगे कि हम चेर इबेंट ररेक्टर नेवाले हैं क्योंकि कुछ ऐसे डैरेकटर जो कोई वोट कर सकते हैं थे उसके बात यह ज्यादा रैवेंट नहीं यह टैंथ प यीगगा अगें कियाएं पैका देखो जी मीटिंग के शुरू से लेकर अंत तक कोई भी व्यक्ति गोटी शेयर परशन को छोड़ दो डिरेक्टर को छोड़ दो इसकि प्रिजसन्स जो है बॉड़ डिरेक्टर ने अलाओ की है उसे छोड़ दो फ़र एक्जमपल फिजिकल एटेंडें था उनके अलावा और कोई भी बोर्ड मेटिंग को अटेंड करी नहीं सकता है चिक है आगे कि जब भी किसी एजेंडा पर डिस्कॉशन हो जाएगी तो फिर चेर परसंट सहब डिकलेर करेंगे किसका नाम उन डारेक्टर्स का नाम जिनों ने डिसंट किया है यानि कि जिनों ने डिसंट किया है जो या जाएँ समे ना उनका नाम पकार आ जाएगा यह ड क्यांजिए डिर्क्टर्ड डिसंट वे के यह बहुत इंपॉर्टेंट है या सकता है कि कज़ी चलिया मिनिट्स के अंदर यह जरूर लिखा जाएगा कि कौन-कौन से ऐसे डारेक्टर है जिन्होंने मीटिंग को वीडियो कॉंफरेंसे या आडियो विजुल मीन्स के तुरू अटेंड गिया था अब यह सारा पैरा बड़ा रेलेवेंट है पेपर के लिए एंसी क्यू इस पर बन सकते हैं बहुत ज्यादा एक खासकर पॉइंट नमर वन और टू देखेगा यह तो ड्राफ्ट मीटिंग ड्राफ्ट मिनिट्स जो होंगे मतब जो भी मिनिट्स की मिनिट्स बने महां पर वह मिनिट्स बनने के बाद सर्कुलेट कर दिये जाएंगे इस में डिसाइड़ वाइद बॉड यानि कि बॉड गयो पर डिपेंड करेगा राइटिंग में भी हो सकते हैं इलेक्रोनिक बोर्ड में भी हो सकते हैं बट कीवर्ड क्या है 15 दिन के अंदर अंदर सर्कुलेट हो जाने चाहिए अच्छा याता जी हर डारेक्टर को कन्फर अंदर कमेंट दे देने चाहिए और अगर नहीं देता फेलिंग विच माना जाएगा कि उसे कोई भी अब्जेक्शन नहीं है बहुत इंबॉड यह धान रखना ठीके जी चले जी फिर कहता है मिनेट्स बनाते हुए 118 के नियम होगा ध्यान रखा जाएगा ठीक है और आग कहता है नोटेस दिया जाएगा कम से कम साथ दिनका कम से कम साथ दिन का List दिनका जाएगा घ्याएगा घ्या डियां गया सकता है और इयरफिर इंडिपेंडेंट डारेक्टर मीटिंग में जरूर प्रजेंट हुआ हो अगर माल लीजे वो भी प्रजेंट नहीं हो पाया तो फिर यह जो भी उसकी एकसंस में हुई है मिटिंग उसके मिनट्स सरकुलेट कर दीजिएगा सबको और जिस दिन कम से कम एक इंडिपेंडेंट डारेक्टर की कंसेंट मिल जाएगी उस दिन मिनिट्स को मैं फाइनल मान लूंगा ठीक है उसके बाद एक कोशना आता है आपके सामने मान लीजी एक कंपनी है दीवन एक डारेक्टर है उसने सर्व किया नूटेस देट नूटेस अफ़ बोर्ड बेजना चाहे कोई डारेक्टर कहे कि मुझे नूटेस की डेट पता है मुझे मीटिंग की डेट पता है मगर फिर भी बेजना पड़ेगा यह परमेश्वरी प्रसाद वर्सेज यूनियन ऑफ इंडिया में भी सुप्रीम कोट ने कहा है कहता है जी नूटेस भेजना तो एक सारी मिटिंग इन्वैलिड हो जाएगी कि पैनल्टी कितनी है यहां पर पैनल्टी है पच्छिस अजार पर अगर नूटेस ना दिया तो अच्छा फिर कुछ सेक्शन एट कंपनी इसको तो हमने एक्जम्शन सुन ली उसके अलावा और छोटी-छोटी कंपनिया लाइक वन इनके लिए माना जाएगा सेक्शन कंप्लाय हो गया है उनको एक 6 महिने के अंदर एक बोर्ड मीटिंग करनी पड़ेगी परतु एक चीजी यह ज़रूरी है कि दो बोर्ड मीटिंग का गैप कम से कम 90 दिन का रहना चाहिए क्योंकि ये कंपनिया क्या बदमाशी करती थी एक मीटिंग करती थी 30 जुन को इक मीटिंग करती थी एक जुलाई को पहले 6 महीने भी पूरे अगले 6 महीने भी पूरे लोके टाय देहा ना यहाओ ऐसलिए मिटिंग गैप मीनिममम 90 दिन का ओना चाहिए उपर नॉर्मल कमपनियों में दो मिटिंग का गैप मैक्सिमम 120 डेज पट इन कंपनियों में दो मिटिंग का गैप मिनिममम 90 डेज याद रहेगा चले पिर इन लोगों को एक्जम्शन तब है अगर इन्हों ने 137 और सेक्शन 92 में कोई भी नॉन कंप्लाइंस ना किया हो फिर अचा स्मॉल कंपनी क्या होती है जो तीन फीचर पूरे करती है प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होनी चाहिए प्लस जिसकी मैक्सिमम पेड़ चार करोड प्लस जिसकी मैक्सिमम टर्णवर 40 करोड रुपय होनी चाहिए वह बनेगी आपकी स्मॉल कंपनी ठीक है जी चलिए अब आप ये कोशन कर सकते है आराम से कोई दिकत नहीं आएगी भया कोई दिकत नहीं आएगी अब आते हैं आप कोरम पे सेक्शन 174 गोरम देखो जी बूर्ड मीटिंग में मैंने का जी कोरम होनी चाहिए और कोरम थ्रू आउट दा मीटिंग होनी चाहिए ठीक हो के ती बात तो कोरम होती कितनी है वigraphy वीडियो मेंस गिना जाता है यस वोर्ट जब तो टॉटल स्रेंट SECRET का मतलब है कि वो डारेक्टकर legal नहीं है बोर्ड पे जिनका प्लेस वेकल्ड है थो उनको considerate नहीं किया जाएगा मतलब मतलब यह है कि मान लीजी जैसे ए लिमिटेड एक कंपनी है इसके मैक्सिमम डारेक्टर आर्टिकल में लिखे हुए हो सकते हैं 12 एक्चुल में डारेक्टर है 10 तो टोटल स्रेंथ कितनी मानी जाएगी तो टोटल स्रेंथ मतलब जो रियल में डारेक्टर कंपनी में है वह है टोटल स्रेंथ चाहिए नहीं होनी चाहिए सेक्षिन एट कंपनी तुम्हें एक्जंशन तब है जब 137 या 92 में आपने कोई भी डिफॉल्ट ना किया हो तो सेक्षिन एट कंपनी में दुबारा बोलो एट और 25 परसंट अब टोटल स्रेंथ विचेवर इस लेस मगर किसी भी आलत में दो से नीचे नहीं होगी कोरम क्य आयर तो देखेगा यह सारे के सारे आपके कोरम निकल के आ गए होंगे आप इसे कर सकते हैं यह वला काफी असान है एक बार आप देख सकते हैं इसे उसके बाद हम आगे आते हैं 174 टू से पहले 174 3 करना जरूरी है यह टेक्निकल मुद्द है ध्यान से समझना 174 3 क्या कहता भी वक्त इंट्रस्टेट डारेक्टर जो है वो टू थर्ड या फिर टू थर्ड से भी ज्यादा हो गए हैं अफ़ टोटल स्ट अफ द बूर्ड तो फिर जितने भी डिस इंट्रस्टेट डारेक्टर है वो कोरम मान लिए जाएंगे प्रवाइड वो दो से नीचे नहीं हो अगर किसी बीवक्त इंट्रस्टेट डारेक्टर की संख्या टू थर्ड ये टू थर्ड से ज़्यादा हो चुकी है और टोटल श्रेंट अट्रे पीं डिस इंट्रस्टेट डारेक्टरे वो सब के सब क्या मान लिए जाएंगे कोरम मान लिजाएगी प्रोवाइड़ेड व 174 3 जो कहता है कि अगर डिस इंट्रस्टेड डारेक्टर टू थार्ड पोच गए तो फिर कोरम डिस इंट्रस्टेड डारेक्टर की हो जाएगी दोसो नीचे नहीं होने चाहिए तो एक तरीके से दू-दो कोरम हो गई तो आपको करना गया है देखेजिए कंबाइन अनलिस अबको सबसे पहले जब भी कोरम पर कुछन आजाये तो चेक करना है कि क्या 174 3 attract हो रहा है अगर तो हो रहा है तो परनतु अगर नहीं हो रहा है तो कोरम को 174 1 के आनुसार आप देख सकते हो कैसे आईए चेक करना बताता हूँ देखेगा यह अनलिस बस समझ लो इसी के लि एंट्रेटर प्रेजेंट हुए हैं बोर्ड मीटिंग में तीन न graphical फ इंट्रस्टेट डारेक्टर कोई नहीं है अच्छा सबसे पहले चेक करना क्या 174-3 अट्रैक्ट हो रहा है नहीं क्योंकि कोई इंट्रस्टेट ही नहीं है तो अब कोरम कैसे होगी 174-1 के नुसार होगी तो कोरम कितनी हो गई 1 3rd of 10 1 3rd of 10 4 और 2 तर्स कोरम कितनी होगी 4 आये कितनी है 3 तो क्या कोरम है नहीं है समझ गए है कोरम है नहीं है और आगे बढ़ते हैं तो सब्सक्राइब किस दस डारेक्टर है तो टोल कितने डारेक्टर है दस बोर्ड मिटिंग में कितने आए बोर्ड मिटिंग में आए हैं चार अच्छा फिर इंट्रस्टेड डारेक्टर नहीं है तो फिर 173 not applicable तो कोरम 1741 गनी जाएगी तो फिर वन थर्ड ओफ टेन चार और दो विच्वर इस हायर तो यानि कि चार कोरम रिक्वाइड हो गई आए कितने हैं चार कोरम है जी है आए कितने है चार तो यानि कि कोरम है यस है ठीक है और आगे बढ़ते है फिर नंबर आफ डारेक्टर है दस में आये सात कर पांच in tris रे भगवान यह पांच कौहां से जो मीटिंग में आ स्वबात बैटे wolves असवOR आगे बढ़िएगा तक दस डारेक्टर है नहें सात मैं से पांच में छीनट्रास्ट में रहें इंट्रेस्टेड भगवान अब सबसे पहले चेक मलई 734 ती हुगा है यह नहीं मैंने चाहिए तो कोरम कैसे गिनी जाएगी 1741 गैनुसार कोरम कितनी है तोटल स्रेंथ दस इंटू वन थर्ड चार और दो विचेवर इस हायर यानि कि चार अब कि इसाथ आया है ना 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 मेरे लाल आपने पढ़ा होगा या 167 में 167 में मैंने कहा था कि डारेक्टर को वेकेट करना पड़ेगा अगर उसने 100 651 84 का पालन नहीं किया और पालेस्पेट देयों के लिए याने कि अगर आप इंठरस्टेट डाрьेक्टर तो आप मीटिंग में पाटिस्पेट नहीं कर सकते मत्ता पाटिस्पेट मतलब ना तो आप टिंग कर सकते हो। ना ओने काौंत करबासक्ति आपको तो इसका मतलब ये पांच तो माइनस कर लो ना ये पांच माइनस किये तो फिर साथ मैं से पांच गए तो मीटिन्ग में कितने बचे दो ये बड़ा पहंकर और प्यारा सवाल है दोनों बयंकर भी है प्यारा भी है चाहिए कितने थे चार है कितने दो मिटिंग कोरम एपसेंट है कोरम एपसेंट है समझ गए बात चलिए आगे फिर कहता है दस नो छे अच्छा पहले चेक करो 174 थ्री अप्लिकेबल है नहीं क्योंकि छे हैं साथ होंगे त जायर मतब चार अब हैं कितने 9-6 is equal to 3 कोरम है कोरम एपसेंट कोरम एपसेंट अब आते हैं 174 3 अब यहां पेज भसा या 174 3 लग रहा है यस लग रहा है तो फिर नंबर अफ डिस इंट्रस्टेट डिरेक्टर देख लो डिस इंट्रस्टेट डिरेक्टर किते हैं दो तो य कोरम है दो से नीचे नहीं होना चाहिए बस किसी भी हालत में तो बस यह कोरम है क्योंकि 174 3 लग गया यहां पर कोई 1 3rd of the total strength वगरा नहीं लगेगा यहां पर चिक हैं और आगे बढ़ते हैं इसगे 410 98 बट यानी के इंट्रस्टेड डेरेक्टर लग गए 1743 लग गया तो नंबर अफ इंट्रस्टेड理क्टर कितने वी डिरेक्टर कितने हो गया है हमा मात जी जिए अब ग्या होगा एक डिरेक्टर इस इंट्रस्टेटड है जब कि होने कितने चाहिए कम से कम दो तो यहां तो एक है तो मुझे क्या करना चाहिए देखो जी लॉ केता है 1744 के अंदर आगे चलते है 174 में 1744 कहां गया कहां गया को बिद्स कर दाएगा सेटर्व public इस लोकेशन से नेक्स्ट वीक में और अगर वो तो डे जो है नेशनल हॉलिडे हुआ तो फिर उसके अगले दिन के लिए अगर मीटिंग में कोरम नहीं हो पाई तो तो क्या मैं कह सकता हूं हाँ है कि हमारे केस में 1744 लग जाएगा ऑन 1744 लग जाएगा क्यों क्यूंकि डेसपिंट्रस्टट डारेक्टर एख हैं को रूम नहीं बन पाई अगर बिटिंग के अगले अफ़ते होगी तो 1744 लग जाएगा मिटिंग वेड़्ज अगति इस नग कर ओके अच्छा 174 3 लग गया ठीक है कोरम 174 3 क्या अनुसार गिनी जाएगी नंबर अफ डिसंट्रस्टेट डारेक्टर कितने रहे 10-9 इस इगल टू 1 10-9 इस इगल टू 1 क्या कोरम है नहीं है तो क्या मैं कह सकता हूं मिटिंग को एड्जंट कर दो नेक्स्ट वीक सेम डे सेम टाइम सेम लोकेशन लगता तो यही है बट मत करना क्यों क्यों कि भाई साब यह वले केस में और इस केस में फरक हैं वो क्या यहां पर अगर आप मिटिंग को एड्जंट करते हो तो पॉसिबल है कि अगली बोर्ड मिटिंग में कोरम बन जाए कैसे बन जाए क्योंकि 10-10 में से 9 आये थे आठ इंट्रस्टेट थे अगर अगली मिटिंग में एड्जोंड में 10 में से 10 आ गए और यही आठ इंट्रस्टेट हुए तो फिर दिस इंट्रस्टेट डिरेक्टर की कोरम बन सकती है इसलिए मिटिंग को एड्जंट कर देना है तो किसी भी हालत में कोरम बन ही नहीं सकती 1743 के अनुसार कोरम बन ही नहीं सकती तो यहां पर मिटिंग को एड्जर्ण करने का कोई फाइदा नहीं है कोई भी फाइदा नहीं है तो आप सवाल उठा फिर इसका हो करना क्या चाहिए हमें अगर लोग कहता है कि ऐसा पेच फस गया कि अगर कोई सॉलेशन नहीं हो सकता क्योंकि नम्बर डारेक्टर पड़ी कम रहे है बनी नहीं रही कोरम तो फिर अब आपके पास दो और शन है वो क्या पहला आए ऐवन सेवेंटीफोर टू पे आ जाएगा वन सेवेंटीफोर टू कहता है कि अगर नहीं बन पा रही है कोरम तो जो बाकी के continuing director है चाहे वो कोरम से नीचे ही क्यों ना हो वो क्या कर सकते हैं या तो additional director को appoint कर सकते हैं number of directors for quorum बढ़ा सकते हैं और तक directors कैसे बढ़ाएंगे additional director को appoint करके जो कि disinterested हो और या फिर यह मुद्दा general meeting में transfer कर सकते हैं समझाई बात तो यह है 174 subsection 2 तो यह इसका जनम किस लिए हुआ है इस परिस्थिती के लिए है जो हमने अभी परिस्थिती देखी है जो हमने situation देखी है यह situation के लिए जहां पर adjourned करने के बाद भी कोरम नहीं बनेगी यह confirm नजरा रहा है तो फिर 1742 के अंदर दो option है तो additional director को appoint करो या फिर स्मुद्दे को जनल मीटिंग में बेच दो same is the case with last last situation as well हाँ जी दस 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 1743 लग गया कोरम है नहीं सारे इंट्रस्टेड है तो फिर या तो additional director पाइंट करो और या फिर जनल मीटिंग में इस मुद्दे को भेद दो बस दो यह option है ठीक है तो आज हमने दो भी देखे 174 हमने दोनों तरीके से कोरम देख लिए 1741 में भी 1743 में भी और 1742 का जनम भी क्यों हुआ देख लिए और 1744 यानि की एड्जॉन्मेंट का जनम क्यों हुआ यह भी देख लिया अब एक केस लौ उपर से रह गया है आएगा इस केस लौ पर क्या कियता है अचिंते कुमार बर्ववर वर्सेस रंजीत भर्तिकुअर यह क्या क्यों कहता है क्या हुए कि डारेक्टर ने कंपञां कुम्पनी को नोटिस दिया कि मैं नहीं मीटिंग वीडियो कॉंफेंसिंग के तुर्ण करना चाहता हूं चेर परसंस आपको नोटिस दिया चेर परसंस ने मना कर दिया कि हम आपको नहीं करने देंगे क्योंकि सेक्यूरिटी रीजन्स है हमारे ज़स और कहीं मीटिंग का लीकेज ना हो जाए तो इसलिए हम यह मीटिंग आपको इस तरीके से अटेंड नह हमें मतब भी हम नथिंग तो विडिस बाट डिरेक्टर का अधिकार है कि मीटिंग अटेंड कर सकता है तो कर सकता है जैसे में आपने क्योग्पेंट्स को यानि के एंसी एलेटी का डिसीजन है विच गिव राइट तो डिरेक्टर तो पाटिस्पेट त्रू वीडियो कॉन fencing is mandatory and cannot be avoided by the company even by contending the security reasons ठीक है और आगे बने 174-4 भी हो गया पिर उसके बाद अचिन है प्रैवेट लिमिंटेड कंपशन है यहाँ पर वह क्या है प्राइवेट लिमिंटेड कंपशन का सकता है अगर वोटिंग कर सकता है कौन प्राइवेट लिमिंटेड कंपनी का डिरेक्टर अगर वो сво television of his interest कर देता है बात समझा रही है तो प्राइवेट लिमिटेट कंपनी को यह एक्जम्शन है शर्त यह है कि 137 और 92 का कोई भी non-compliance नहीं होना चाहिए तब यह एक्जम्शन है तो यह नहीं कि इन किस अफ प्राइवेट कंपनी विच आज नॉट कमिटेट अडिफॉल्ट इन फालिंग दा फानेंशिल स्टेट्मेंट और अन्वल रिटन अप्रोवीजन आप 174 3 शल अंटिसपेट आफ्टर डिस्क्लोजर ऑफ इस इंट्रस्ट ठीक है आगे आते हैं प्रोवीजन सब 174 रिलेटिंग तो कोरम और नॉट अप्लिकेबल तो सच वन पर्सन कंपनी विच है उनली वन डिरेक्टर एट इस बोड भाई अगर कंपनी का यह की डिरेक्टर तो वहा नहीं 174 लगेगा ही नहीं ठीक है आई फसी कंपनीज आए फसी कंपनीज में भी बिल्कुल प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जैसी ही कंडिशन है वो कहता है इंट्रस्टेट डिरेक्टर पार्टिस्पेट कर सकते हैं आफ्टर डिस्क्लोजर ऑफ देर इंट्रेस्ट बास कोई दिक्कत नहीं है आए फसी कंपनीज में भी फिर हमारे पास आंदर प्रदेश हाई कोट का एक केस है जो क्या कहता है आएगा पढ़ना शुरू करते हैं इस केस को कि यह क्या कहता है जी अब है कि हुए क्या कि पहले न तीन डारेक्टर वहां करते थे अस टीन में से एक डारेक्टर के जैने और दूसरे ने पकड़ कर दिया रिजाइन हो गया अब बचा था एक डिरेक्टर एक ने डूसरे जिसको रिजाइन गया था उसे का गवाई तू तो जा रहे मेरी एडिशन डारेक्टर पॉइंट के और फिर उसने का जी आप चलते हैं लौ ने कहां भाई यह रिजाइन वापस लेना मतलब क्या है यह क्या हुआ रेसिग्नेशन तो इफेक्टिव हो चुका है और कंपनी के बूड पर अब एक ही डारेक्टर है तो जब एक डारेक्टर है त सकता चीए ना तो क्योंकि बूड बचाई नहीं एक डिरेक्टर के से अटन करेगा तो यह सलिए पड़ी सीवाता है कि रिजाइन करने के बाद रिजाइन वापस लेकर अडिशन डिरेक्टर अपाइंट करवाना यह गलत है या निकी वेदर विद रेसिगनेशन ओफ आर फ अब इस डिरेक्टर ने वापस ले लिया रेसिगनेशन ताकि मीटिंग अटेंट की जा सके तो फिर कोट ने क्या कहां दा मीटिंग ऑफ बोर्ड अब डिरेक्टर कुट नोट बी सेट तो बी वेलिगली है और दस अपॉंट्मेंट्मेंट अफ नियू डिरेक्टर इंसेट मीटिंग वस अल्सों एन्वालेट बताये जी कोई भी दिक्कत था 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 ठीक है चलिया अब यहां पर हमारे पास एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के सिच्वेशन आती है जो मैंने एक्जमपल दिया था ना प्राइवेट लिमिटेड कंपनी में जो डिरेक्टर ह है वह क्या कर सकते हैं अगर वह अपना इंट्रस्ट इस क्लोस कर दें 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 पार्टेसेपेट चले यहां पर हुआ क्या फॉलोविंग इस ना इंफोमेशन विद रिलेशन टू एजेंडा इन बोर्ड मीटिंग टोटल स्ट्रेंथ अफटा डारेक्टर कितनी है दस डार इंट्रस्ट इडारेक्टर कितने है नाइन तो फिर अब बताइए एजेंडा कैसे बनेगा पहली बात तो 1743 एपलिकेबल हो रहा है बिलकुल हो रहा है तो कोरम 1743 क्यों साथ देखे जानी चाहिए येस तो फिर डिस इंट्रस्ट इडारेक्टर कितने हुए देखो जी अभ इंट्रस्ट इडारेक्टर कितने हैं तीन हो गए दीवन डीफाइव एंड अदर डिस इंट्रस्ट इडारेक्टर आउट अफ टेन चीक है तो कोरम है बिलकुल है अगला अब आते हैं सेक्शन 175 पर जो बात करता है पासिंग आफ रेजलूशन वाई सर्कुलेशन की हाँ ज दूसरा होता हैं रेजलूशन वाई सर्कुलेशन के थ्रूप। रेजलूशन वाई सर्कुलेशन क्या होता है कि शायद इंटर में आपने पॉस्टल बैलेइट पड़ा ओगा बिलकुल वैसा ह worthy exampel सिधा ज़ूरत नहीं होती ही मीटिग में आने की ज़रूरत नहीं ह क्या कहता है इस बारे में कहता कोई भी resolution shall be deemed to have been duly passed by the board or by the committee thereof यानि कि न किवल मैं board की बात कर रहा हूं बलकि मैं किसी committee की भी बात कर रहा हूं board की तो अगर कोई भी resolution by circulation pass होना चाहिए तो माना जाएगा कि हो गया है if the resolution has been circulated in draft together with the necessary paper to all the directors और member of the committee at the registered address in India यानि कि सबसे पहले resolution by circulation को सभी directors को आपको circulate करना पड़ेगा और committee की meeting के लिए सभी members of the committee like risk management committee nomination and remuneration committee audit committee यह सब अभी आने वाली हैं तो इन committee की meeting के लिए अगर बात कर रहा हूं तो सभी के सभी directors को या इनके members को circulate करना पड़ेगा circulate कैसे कर सकते हैं hand delivery के तुरू भी post के तुरू भी court courier के तुरू भी electronic mode के तुरू भी कर सकते हैं and and इसे अप्रूव किया जाना चाहिए by the majority who are entitled to vote on such resolution तो resolution by circulation कब अप्रूव मानेगा कब अप्रूव माना जाएगा जब इसको majority अप्रूव कर देगे की majority के में से who are entitled to vote on such resolution and who is the director who is not entitled the person who is interested the person who is interested is not entitled to vote and other disinterested are termed as entitled to vote पहले इतने से पहरा का interpretation समझ के चलते हैं यह चोटा packet तबाही मचाएगा देखना कैसे देखते हैं किस नंबर वन है टोटल डारेक्टर कितने हैं दस नंबर अब डारेक्टर एंटाइटल टू वोट कितने हैं दस यह दिखने अपने दस में से majority मतब 6 अगर आ जाएं favor में तो अगेंस में 4 आ जाएं चलेगा कोई दिक्कत नहीं है सेकेंड सिच्वेशन देखते हैं टोटल डारेक्टर एंदस नंबर अब डारेक्टर एंटाइटल वोट कितने हैं दस अब एपसजेंड कितने हुआ है तीन अच्छा मुझे क्या चाहिए मुझे यह नंबर देखना है एंटाइटल डूट इस में से मेज़ोरिटी देखनी है तो यानि कि छे आप मुझे बताओ कितना मैं अगेंस्ट में अफोर्ड कर सकता हूं मुझे छे फेवर में चाहिए तस वोट डालेंगे दस में से तीन एपसेंड रहने वाले हैं दस एंटाइटल डूट हैं एंटाइटल में से तीन एपसेंड रह सकता हूं मुझे तो छे फेवर में चाहिए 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 और आगे बढ़िएगा तीन सिच्वेशन नमबर तीन दस जारेक्टर हैं एंटाइटल डूट होगा नो यानि कि एक इंट्रस्ट्ट होगा फिर कोई भी एपसेंड नहीं है मुझे इसमें से मेजॉरिटी ला तो बनें पांच पांच नो एंटाइटल है एपसेंड रहेंगे कोई एपसेंड नहीं है तो मैं चार जो है मैक्समम अगेंस में अफोर्ड कर सकता हूं अब आ गया एगा यह सिच्वेशन लास्ट है अजी दस नो तीन मुझे इसमें से मेजॉरिटी ला दो इतने मुझे फेवर में चाहिए नो में से तीन वोट नहीं करने वाले तो यानि कि वोट कितने करने वाले है छे छे में से पांस तो आगर फेवर में यानि कि मैक्सिमम अगेंस में आप कितने अफोर्ड कर सकते हो के वले का तो अब य डाइक्टर स्कीतने है दस एक इंट्रस्ट्रेट है यानि की एंटाइटल कितने हो घू जात तीन डारेक्टर एबसेंट फ्रम वोटिंग यानि की थी अगेंस में कास्ट कर दिया दो लोगों में हो सकता है अब वो कहता है अगेंस में दो हैं तो इसका मतलब फिवर में पूरे नहीं होंगे तो इसका मतलब resolution पास नहीं हो सकता समझाया यह पेच पसाएगा आपको अध्यान रख लेना यहां तो वोट कास अगें फिर केता है रुको केता है प्रोवाइड़ डैट वियर नाट लस थन वन थर्ड फेट अव टोटल नंबर और डिरेक्टर अव दर कम इंग रिक्वाय डाइन रिवाइटर अंडर तरफ इसलिशन अंडर दिन अबीटिंग अच्छेर पर्संच एल पुट पूट दर र ला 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 हाहां जी अगर कम से कम between LOOKUE कि अगर कम से कम है ये tv कंपर करते हैं किए रेजलीशन जो हैं सर्कुलेशन के तुरू पास नहीं होना चाहिए इसे और से बोर्डमिटिंग में डिस्कॉशन के बाद आज पास होना चाहिए तो परसन आपको यह बात इंशेर करनी पड़ेगी और उसको फिर बोर्ड मेटिंग के अंदर ही इस रेजलूशन को लाना पड़ेगा अब इस पर एक बहतरीन कोशन दिया हुआ है वह मैं बताता हूं आपको कहां गया I did question about seven year there are seven director in the by limited a resolution relating to opening of the branch office of the company in a place outside the state where the registered office is situated in the draft together with the necessary paper was circulated among the directors seeking approval for the circulation the four director from among the total seven director approved the proposal char directors nice proposal को अप्रूव कर दिया है three director who did not approve the proposal थी ने अप्रूव नहीं किया था अपोस्ट अवलेटिटी अप्रपोसल on the following grounds that the resolution was circulated by email and not by the hand delivery or post or courier as per the provision of subsection 1 of section 175 तो गलत बात है ना भाई resolution was circulated by email and not by the hand delivery or post तो भाई हमने तो देखा है कि यह जो email वोगरा के तुरू भी तो circulate हो सकता है यह सेकेंडी डेट मोर देन वन थर्ड अफ तो टोटल number of director now require that resolution must be decided at the meeting of the board and not by circulation hmm भाई साब एक बात बताओ वर्ड जान बुच के इसने एड किया है कि तर now require आज की डेट में वो चाहते हैं कि इसे बोर्ड मीटिंग में considered गया जाए आज क्या डेट है भाया आज वो डेट है जब चार डारेक्टर साथ में से अप्रूव कर चुके हैं देखो अगर वन थर्ड डारेक्टर यह चाहते हैं कि अगर इस resolution को बोर्ड मीटिंग में लाया जाए तो कोई दिक्कत नहीं हम ऐसा करेंगे बट आप यह तब चाहते हो जब बाकि डारेक्टर की कंसेंट अभी ना मिली हो परंतु अगर बाकि डारेक्टर अपनी कंसेंट यह अपनी अप्रूवल दे चुके हैं और कि इसे बोर्ड मीटिंग में तो सुन लिया जाएगा बढ़ने के बाद अगर वो कहीं से बोर्ड मेंटिंग मिला तो यह बात नहीं सुने जाएगी ध्यान रखना कि यह पॉइंट करना था मुझे में कि यह समझ गए चलिया बागी अगला वाला कर सकते हो कोई दिक्कत नहीं आएगी यह हमारा खतम हुआ 175 उसके बाद हम आते हैं 176 पर डिफेक्ट इन अपॉइंट्मेंट ऑफ डारेक्टर नॉट टू इन्वालिडेट देक्ट अब माल लिजे हुआ क्या मैं सौथ इंडिया का एक बहुत खतरनाक माल लिजे कोई वह गुंड़ टाइप हो मुझे साथ राज् पर मैंने कमपनी में अपलाई के मैं अगा तो नहीं नहीं का सब्सक्राइब रहा है मैं का डारेक्टर बन गया 6 महीने बाद तो vos overlapping गाइन घर न है invalid लो कहता है वैलेड होंगे चर्ट यह एक बात बता दे बस क्या company को तेरी disqualification का पता था नहीं पता था वैलेड होंगे अगर company को पता होता फिर भी company तुझे चलाती तो invalid होते simple सा concept है बस यहीं लिखा है यानि कि object of the section क्या था कि consequences क्या होंगे कि अगर कोई director eligible नहीं यह appointment के लिए और appointment हो जाता है उसका तो लॉग केता है hang on कि no act done by a person as a director shall be deemed to be invalid where it was subsequently noticed कि उसका appointment invalid था क्योंकि उसके appointment में कोई defect था या फिर डिस्क्वालिफिकेशन थी ठीक है तो यानि कि कोई भी हरकत जो स्ने किया वो वेलिट नहीं होगी और अगर चैबेशक defect in the appointment या disqualification होगी बट क्याता है nothing in this section shall be deemed to give validity to any act done by the director after his appointment has been noticed by the company to be invalid यानि कि अगर company को यह पता लग गया कि तुम्हारा appointment invalid above you जिसके company तुम्हें हटा नहीं रही अभी भी तुम्हें meeting में बिठा रही है तो फिर गडबड हो जाएगी कैसे पढ़ेगा जाता है a limited appointed Mr. A and Mr. B is a director of the company by passing of a single resolution for the election of these two later on it came to the notice of the company that there might be some confusion regarding the compliance of the applicable provision company ने single resolution के थूँ दो डारेक्टर का appointment किया है अब यह तो लिखा नहीं कि 162 का compliance किया है कि नहीं क्योंकि एक single resolution के थूँ एक से ज्यादा डारेक्टर को अपन्ट करने के लिए पहले आपको मेंबर से अप्रूवल चाहिए होती है वो तो आपने लिखी नहीं तो फिर इसका मतलब 162 का मतलब जो भी डिरेक्टर ने काम कियोंगे उस tenure में वो सबको वैलेड बना रहा हूं फिर आता है मेरा अगला section called section 177 audit committee यह क्या कहता है पहले बताता है कि audit committee की requirement कहां कहां पर है याद करो independent डिरेक्टर का section कहां कहां थी बिल्कुल डिप्टो यह लग रहा है पहली बात लिस्टेट पब्लिक कंपनी और बाकी बची पब्लिक कंपनी जिनके पेड़ अपकिल दस करोड या दस करोड से ज्यादा तरनावट सो करोड या सो करोड से ज्यादा या फिर की रिक्वर्मेंट नहीं है यानि कि यही आमने वहां पे इंडिमेंडेंट डारेक्टर में पड़ा था बिल्कुल वहीं अच्छा यह जो भी फिगर्स लेनी है चाहे पेड़ अप शेर कैपेडल हो चाहे आउटस्टेंग लोन वगरा हो कब की लेनी है लास्ट ऑडिटेट पिर ऐसके बाद कौन से कंपैएं यह जने और इढ़ेंट कमिटी करने के जरूरत नहीं है याद करो वहां पे क्या किया था जॉइंट वेंच्टर होली सबसेटरी दाउर्मेंट कंपनatus तो इन सब को रिएंट करने जरूरत नहीं है अब यहां पर इंपोटन जो नहीं डिरेक्टर की और कॉम्पोएट्जर में रहेotenगे शच्छेतर कोई ना नहीं पड़ेगी कोई सब्सक्राइब अच्छोरू है फिर उसके बाद मैजोरिटी घ्मपोस यहां मैंडि फैने की बेच्टबनेक्टर अकल लोनी चाहिए है फिर उसके बाद audit committee इसको report करती है audit committee report करती है board of directors को ठीक है आगे audit committee का rule क्या है पहला role review and monitoring of the performance of the auditor दूसरा examination of the financial statement and auditors report auditor की report भी सबसे पहले इसके पास आएगी फिर बोड ऑडिटर का recommendation भी यही करता है बोड़ डारेक्टर को बोड़ डारेक्टर इसकी recommendation को members के पास बेचता है तो फिर recommendation for the appointment and terms of the auditor फिर जितने भी एक company से दूसरी company को लोन चल रहे हैं उन सब की scrutiny करने का काम भी इसी का है फिर monitoring अगर पब्लिक offer में जो फंड रेस किया आपने पब्लिक इश्यू में तो फिर उस फंड क्या end use कहां हो रहा है यह देखना भी इसी का काम है फिर यह सबसे important role है इसका ध्यान रखना कोई भी related party transaction अगर हो रही है तो 100% related party transaction अप्रूवल के लिए इसके पास आएंगी और अगर उन में कोई भी modification होता टर्म संग कंडिशन में तो वह भी approval पेले यही करेगी यानि कि जितनी भी related party transaction है सारी के सारी इसके शरण में आएंगी audit committee की शरण में आएंगी सबसे important role है यह इसका ध्यान लगना उसके बाद audit committee क्या कर सकते हो आप auditor का report मंगवा सकते हो कि स्टीच में कि बताइए हमारी company के internal control बे आपका क्या comment है एंड आप audit में क्या-क्या cover करने वाले हो scope of audit कौन-कौन से area cover करने वाले हो कौन सी branches cover करोगी एंड बोर्ड से पहले एक बार हमारे पास financial statement जमा करा ले ना फिर जब यह auditor और केमपी जो है ना वो audit committee की meeting का पार्ट बन सकते हैं बट दे हम नो राइट तो गोट इन दे मीटिंग अफ तक कमेटी ठीक है उसके बाद अगर मान लिजे पहली बाद तो बोड audit committee का पूरा disclosure करेगा कि हमारी audit committee में यह यह आता है मैंने का जी auditor का appointment audit committee करेगी ना बोड को और बोड उसे members के पास ले जाएगा परन्तु audit committee और बोड अगर disagree करते हैं किसी नाम पर तो फिर audit committee क्या करेगी फिर सॉरी board of director क्या करेगा अपना नाम recommend कर देगा जो वह अपॉइंट करना चाहता है जैसे auditor बट यह जरूर लिखेगा कि हमारा और audit committee का clash है इस बारे में यानि कि अगर कोई भी conflict होता है between the opinion of the board and audit committee director को लेकर तो opinion of board of director prevail होगा बड़ एफेक्ट disclose कर दिया जाएगा कहां पर board report खेंदर ठीक है आगे 177 के साथ में अगर मैं 188 जो मैंने नहीं किया है अगर उसको साथ में पढ़ू 188 related party transactions की बात करता है तो 188 में हम पढ़ेंगे कि जब भी कोई related party transaction होती है तो उसके लिए board resolution पास होता है परन्तु कुछ cases में ordinary resolution पास होता है तो वहाँ पर board या फिर ordinary पास होगा मगर 177 जोड़ दूँ तो मैं कह सकता हूँ कि हर related party transaction के लिए पहली बात क्या है audit committee की approval ली जाएगी फिर board resolution पास होगा या फिर ordinary resolution पास होगा इन दोनों में से कोई एक situation लगेगी 188 के अंदर जाकर पढ़ेंगे फिर उसके बाद हम आते हैं 177 पर जो कहता है omnibus approval omnibus का मतलब क्या होता है है omnibus का मतलब होता है bulk approval कौन सी bulk में approval ठीक है तो क्या कहता है तो क्या कहता है हम एक ही बार पूरे साल अप्रूवल देते हैं यसे कहते हैं omnibus अप्रूवल ठीक है तो यानि कि audit committee में provide the omnibus approval अच्छा omnibus approval के लिए audit committee क्या कर सकती है तो प्रोवाइड डग क्राइटीरिया बता देगी कि omnibus हम कब कब देंगे मतलब value of transaction बता दी जाएगी कि हम overall approve करते हैं 50 करोड तक की transaction हर transaction 50 लाग से ज्यादा नहीं होनी चाहिए क्राइटीरिया बता दिया overall पूरे साल में 50 करोड एक भार में 50 लाग से ज्यादा नहीं होनी यह तो मैंने वैसे बताया नंबर मतब इंडिविजुली भी लिमिट बता सकती है एग्रिगेट में भी लिमिट बता सकती है फिर audit committee कह रहती है कह सकती है कि उसके पास अगर लाना है तो इस फॉर्मिट के अंदर लाना अप्रूवल के लिए इस डिस्क्लोजर इस तरीके से करना मतब इस तरीके से request letter audit committee के पास लाना फिर audit committee जो पिछली related party transaction हुई है उनका review भी कर सकती है उसके बाद audit committee खुट decide कर लेगी कि कौन सी यसी transaction है जिन पर हम omnibus नहीं देंगे पतब इन transactions के लिए तो हम individually ही मिलेंगे कुछ related party ऐसी हो सकते है जिन के लिए कहेंगे कि हम individually मुलेंगे तो ध्यान रखना क्या रहेगा code value of DRT DRT मतब debt recovery tribunal value of DRT याद रखना इस code को थोड़ा सा ध्यान रख रखेगी फिर omnibus approval जब दी जाएगी तो उसके अंदर नैनो का ध्यान रखा जाएगा नैनो मतलब कौन सी related party है जिसकी अपने omnibus दी है कितने amount की approval दी है आपने किस तरीके की transaction होगी computer बिकेंगे अपड़े बिकेंगे या फिर other information जो भी audit committee को ज़रूरत लगेगी तो नैनो ठीक है जी और आगे बढ़े next point अगर माल लीजिए किसी party से आज तक कोई भी पिछला track record नहीं रहा है कोई भी track record पिछला नहीं रहा है किसी भी party से तो फिर हम क्या कर सकते हैं तो फिर अगर माल लीजिए related party transaction for seen नहीं है क्योंकि पिछले का track record नहीं है तो फिर omnibus approval दी जा सक व्यक्ति है omnibus valid रहीगी एक financial year के लिए और किसी भी हलत में sale of undertaking के लिए sale of property वगरा के लिए नहीं दी जाएगी ठीक है जी आए फसी public companies के उपर section 177 apply नहीं होगा यानि कि उनको audit committee वगरा के जरूरत नहीं है फिर आता है हमारा अगला section 177 के अंदर ही है visual mechanism जिसे हम whistleblower कहते है मतलब यह वो व्यक्ति है जो कि company में अगर कोई गलत होते देख रहा है तो यह जो जो के CDA मार के सब को जगा देगा यह चौकीदार है तो फिर अब इसकी रक्षा करनी है हमें क्यों क्योंकि पता लगा किसी director की चोरी के खिलाव इसने आवाज उठाई director ने कान के नीचे ल पर वो company जिसके borrowing from the banks or financial institution पचास करोड़ रुपे से ज़्यादा है वहाँ पर विजल मेकेनिजम का concept लगेगा विजल मेकेनिजम को संभालेगा कौन देखो जी दो situation हो सकती है अगर तो कंपनियों में audit committee है मतब 177 में covered हैं तो विजल मेकेनिजम audit committee संभलती है परन्तु अगर क किसी company में audit committee का section नहीं लग रहा है तो वहाँ ये काम board of directors खुद करते हैं ठीक है जी परपस क्या है दो परपस है विजल मेकेनिजम के पहला परपस क्या है कि भाई पहली बाग तो इससे सुरक्षा दी जा सके यानि कि तो प्रवाइड एडिक्वेट सेफगार्ड अगेंस द दूसरा कोई फालतु में सीटी आ ना मारे मतलब बार-बार फालतु की complaint किया जा रहा है राम लाल चो रहे है राम लाल चो रहे है बार-बार investigation होती है राम लाल गंगा के समान्पवित्रे निकलता है तो मतलब action लिया जा सके against the frivolous fall to frivolous में तब fall to की complaint के खिलाफ ठीक है जी और आगे बढ़ते हैं फिर कहता है जी कुछ other points है कहता है जी in case of a transaction other than the transaction referred to in section 188 मतलब in case of a transaction other than the transaction referred to in 188 and where the audit committee does not approve the transaction it shall make its recommendation to the board 188 में क्या आता है related party transaction लिए या रुक्राण्जिक्शन तो क्या लिखा है कहता है जी related party transaction को छोड़ दो उनको चोड़ दो बाकि सभी transaction के लिए audit committee की approval बेशक न चाहिए हो क्योंकि related party transaction में तो हमने देख लिया की audit committee आप्रूवाल चाहिए चाहिए केता है बाकि सभी transaction में audit committee की approval बेशक यह हो मगर recommendation जरूर देगे बोर्ड अब डारेक्टर को तो यानि कि अगर related party transaction के अलवा बोर्ड अब डारेक्टर आप अगर मान लिजिए company assets बेच रहे हो तो पहले audit committee recommendation जरूर ले लेना यानि कि उन related party को छोड़ दो बाकी हर जगा बाकी हर जगा भी आपको recommendation चाहिए हो कि अप्रूवल नहीं ठीक है फिर कहता है मान लिजिए अगर कोई transaction ऐसे हैं involving any amount not exceeding one crore rupees entered into by the director or officer of the company without obtaining the approval of the audit committee एक करोड रुपे तक की transaction अगर मान लिजिए audit committee की approval के बिना आपने कर ली बिना audit committee की approval के अच्छा फिर कहता है कोई आपनी audit committee की approval ratification nature की within three months ले ले लेना तीन महिने में ratification भी नहीं लिए आपने audit committee से तो फिर यह transaction voidable हो जाएगी adoption of the audit committee और अगर यह transaction director या director के किसी relative के साथ है या फिर अप्रूव की है किसी और डारेक्टर ने मतलब if the transaction is with the related party to any director और जिसने इसे अप्रूव किया है या फिर अगर रिलेटेट पार्टी ऑफ डारेक्टर के साथ है तो उस डारेक्टर को जिसको जिसकी related party है या फिर अगर किसी ने भी इसे अप्रूव किया है और विक्तिने जो डारेक्टर कंपनी का उन सब को कहा जाएगा करो लॉस करो लॉस की बरपाई करो जो भी कंपनी ने कर गिया लॉस इसका मतलब सिंबल वर्जन में लिखा हुआ है कि कोई भी transaction जो exceeding 1 करोड रूपेज होगी उसको तो audit committee की अप्रूवल के बिना आप कर ही नहीं सकते है बट एक करोड रूपे तक वले transaction में आप पहले कर सकते हो अगर तीन महीने के अंदर अप्रूवल ले ले प्र हैं एंदर एटिफिकेशन ना करवाया शाथ में हर वो डर्टर जिसकी रिलेटड़ड पार्टी के साथ यह transaction होई है या फिर जिसने भी इसे अप्रूव किया है वो कंपनी को होने वाले सारे लॉस के भरपाई करेंगे चीक है चले यानि कि एक करोड से उपर तो बिना और ऑडिट कमिटी के अप्रूवल के सोचना भी मत अच्छा फिर उसके बाद क्याता प्रूवीजन अफ दिस क्लॉस शल 2088 बटमीन होल्डिंग कंपनी अनि अच्छि वॉल्डिंग कॉंपनी के बीच में अगर कोई ट्र idee हो गी तो क्या आपको अप्रूवल रिक्वाइड है है फोल्डिंग और होलियों सब्सेडिरी कंपनी लिखा गया है प्रोवीजन ऑफ दिस क्लॉस शेल नौड अप्लाई मतब कोई ओडिट कमिटी के अप्रूवल की जुरूरत नहीं है तुर ट्रांजक्शन अदर देन दा ट्रांजक्शन रफर्टो इन 188 188 में क्या है रिलेटेट पार्ट्य ट्रांजक्शन है 188 को छोड़ दू बाकि किसी भी मुद्दे पर अगर ट्रांजक्शन होल्डिंग और होलियों सब्सेडिरी में हो रही है तो आपको आपको आडिट कमिटी के अप्रूवल नहीं चाह की अप्रूवल चाहिए चाहिए है क्शा कइल कर रिलेटेट पार्ट्य ट्रांजक्शन 106 के अलावा शायएग और फेर और कमिटी के अप्रूवल चाहिए नहीं चाहिए और अधर्वाइस audit committee के अप्रूवल चाहिए चाहिए अगर holding और holy own subsidiary company में कोई भी transaction हो रही है तो चिके आ गया आते हैं पिर आता है मेरे पास section 178 जिसका नाम है nomination and remuneration committee अब नाम सही पता लग रहा है यह committee क्या करती होगी nominate करने का काम करती होगी किसके ओपर board of director और senior management के उपर और उनकी remuneration decide करने का भी काम करती होगी तो यह section कौन से company पर लगता है हर वो company जो 177 में cover है यानि की audit committee जिनके उपर लगेगा उनके पर 178 भी लगेगा पर इसका constitution ध्यान रखना वहां पर minimum three director चाहिए थे यहां पर minimum three non executive director चाहिए जिन में से majority independent director होने चाहिए है और एक मिट यहां पर एक change कर देना यार यहां पर एक गड़बड हो गई है वो क्या यह लिखा है majority majority नहीं है यहां minimum 50% मिनिममम 50% मेजॉरीटी का वांतर 50% से उपर है majority नहीं है minimum 50% है ठीक है तो यानि कि 6 है तो 6 में से 3 independent director होने चाहिए चेयर परसन जो है जो company का चेयर परसन है वो इस committee का member तो बन सकता बड़ इस committee को चेयर नहीं कर सकता चाहिए अब audit committee का रोल क्या है मैंने का जी नाम सही पता लग रहा है nominate करना है रेमिनुरेशन के बारे में decide करना तो पहला identify करना person जो कि director या फिर senior management के अंदर appointment हो सकते हैं पहले बाद दूसरा recommend करना board को उनके appointment के लिए and उनके removal के लिए भी if they are not performing well तीसरा उनका evaluation decide करना और उसके basis पर उनकी remuneration decide करना हो तब evaluation of their performance करना चाहिए फिर कहता है जी remuneration and nomination and remuneration committee को क्या करना पड़ेगा criteria बनाना पड़ेगा जिसके basis पर qualification of the independent director वगरा decide करेगी यानि कि formulate the criteria for determining the qualification and independence of the director और इसके लिए वो बोर्ड को एक policy भी बना के देगी relating to the remuneration of the director KMP and other employees ये काम भी किसका है nomination and remuneration committee का है ठीके जी और आगे बड़े next क्याता है जी nomination and remuneration committee जब policy बना रही होगी policy बनाने की power कहा है यहाँ पर यानि कि बोर्ड को एक policy बना के देगी remuneration से related परन्तु जब यह policy बना रही होगी तो इस policy को बनाते हुए तीन चीजों का ध्यान रखा जाएगा क्या remuneration इतनी जरूर देना कि इतनी जरूर देना कि वह रीजनेबल हो और सफीशेंट हो to attract and retain and motivate the directors को बेंचमार्क से परफॉर्मेंस बेंचमार्क से जरूर जोड देना यानि कि जो जितना ज्यादा परफॉर्म करेगा उसको उतना ज्यादा रेमुनरेशन मिलेगी यानि कि relationship of remuneration to the performance is clear and meet the appropriate क्रियेट परफॉर्मेंस बेंचमार्क यानि कि जितना ज्यादा परफॉर्म करों कि seniority नहीं परफॉर्मेंस के बिसस पर रेमुनरेशन बढ़नी चाहिए और तीसरा रेमुनरेशन को दो एलिमेंट में डिवाइड कर देना ctcg से कहते हैं उसके दो पार्ट्स डिवाइड कर देना एक होना चाहिए फिग्स एलिमेंट यानि कि यह तो फिग्स है और दूसरा वेरियेबल एलिमेंट जो कि आपके पाफॉर्मेंस के बैसेस पर डिसाइड किया जाएगा चीक है जी फिर उसके बाद क्यता यह पॉलिसी जो है यह वेब साइट अफ दा कंपनी पर भी डाली जाएगी एंड सेलेंट फीचर आफ दिस पॉलिसी और इसके अंदर कोई भी चेंज होता है शल भी डिस्क्लियोज इन दा बोर्ड रिपोर्ट तो यह बोर्ड रिपोर्ट के अंदर भी मेंशन किये जाएंगे इत्ती बात क्लियर हो गई चले एक बाद दुबारा से नॉमिनेशन और रेमिनेशन कमिटी के रोल देखेगा पहला रोल क्या है आइडेंटिफाई करना किसी भी व्यक्ति को सीन भी ड्रीपेंडेंड डारेक्टर की क्वालिफिकेशन बिरेटरमाइन करेगी और फिर उसके बाद पॉलिसी भी बिनाएगी रिमिनेशन को लेकर जब वह यह बहरी ूपॉलिसी बनाएगी तो उसे कौन-कोन सेफेक्टर को ध्यान में रखना है कि कि इतनी रिमिक्ञरेशन जरूर देना ताकि कोई आपके हां टिका रहें रेंटरेशन को दो पाट्स में जरूर बाढ़ देना वो क्या एक होता फिट्स पे एक उता वीरियेंबल पे पर रेंटरेशन और पफ़र्मेंश के बीच में क्लियर संबंद नजर आए कि जतना परफॉर्म करोगे उतना जयद की रिपोर्ट के अंदर इन चाहिए ठीक न चाहिए तैट है और उसके बाद कर अब लोग आते हैं one 78 के अंदरी है स्टेकछोडर रिलेशनशिप कमिटी अब ये स्टेक होलड़ रिलेशन्शिप स्टेक होल्डर का मतलब होता है हर वो व्रक्ति जो कमपनी में स्टेक करक्षा करेगी मतलब उनको कोई नुक्सान ना हो रहा हो कमपनी की तरफ से इसको इंशियोर करेगी अच्छा पैली बात ये शेक्टिन कहां कहां लगेगा हर वो company जिसके कम से कम एक हजार शेर ओल्डर डेवेंचर ओल्डर डिपॉजिटर एंड अधर सेक्यूरिटी होल्डर है अधर सेक्यूरिटी ओल्डर फॉर एग्जमबल एडिया जीडिया होल्डर वोड एंड है तो मतलब सब को प्लस करके देखना है अगर वह 1000 नंबर को टच कर र चेकरी चले देट चेयर पर्सन अफ दे कमिटी कंस्टिटेट अंडर देस सेक्षन और इन अपसेंस अनी अदर मेंबर अफ दे कमिटी ऑफ्राइज बाइंग इंग अगर वह नहीं जहां पा रहे तो उनके जगहा पर कोई और व्यक्ति उस जरनल में अटेंड जरूर करेग उस मीटिंग में जरूर अटेंड करेगा फिर यह पेनल्टी इंपोर्टेंट है जी 177 और 178 दोनों की पेनल्टी एक ही है वो क्या है कि कम्पनी शेल भी लाइबल चूँ पेनल्टी ओफ पांच लाक रुपे और एवरी ऑफिसर इंड डिफॉल्ट शेल भी लाइबल 827 & 178 की और पिर उसके बाद उसके बाद उसके बाद हां अगर मान लीजे मैं ने का जी स्टेक्वोडर रेलेशनशिप हमैटे रिफन नहीं रिफार कर पाए तो फिर गुड वेद की माली इंबलेटी टू तो इसे मैं कॉंट्रवेंशन नहीं मानूंगा मतलब अगर गुड़ फेत में हो आप आपके पास कंप्लेंड ज्यादा थी अभी तक आप नहीं सुन पा रहे हो एरेंड में उनकी कंप्लेंड कोई दिक्कत नहीं है आप बात में भी सुन सकते हो या फिर कोई कंप्लेंड ऐसी की नोडिफिकेशन के कारण होई है सेभी की नोडिफिकेशन के कारण होई है तो फिर कोई दिक्कत नहीं है वहां पर गुड़ फेत में तो कोई पैनल्टी आपके उपर नहीं लगे की ठीक है जी फिर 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 पिर सीनियर मेनेजमेंट की डेफिनेशन या छोड़ द जा सकते हैं यानि कि उनके लिए resolution by circulation नहीं होगा कुछ ऐसी powers होती हैं अच्छा मगर इसे सब सेक्षिन वन से शिरू करते हैं पहला सब सेक्षिन क्या क्या गयता है क्याता है कंपनी की जितनी पावर हैं वो सारी की सारी कोन exercise कर सकता है board of director यह है पहला सब सेक्षिन फिर उसके बाद कहता है कहता है board of director वो पावर exercise नहीं कर सकता जो पावर किसको दे दी गई है members को दे दी गई है यानि कि जहां पर general meeting लिख दिया गया है चाहे इस act के अंदर या अंदर या article के अंदर तो वो पावर जो है board of director exercise नहीं कर सकता ठीक है next point फिर कहता है जी अगर मान लिजे कोई भी regulation in the board general meeting उस section को validate नहीं करेगे not to invalidate any prior act of the board of director which would have been valid if any such regulation had not been made मतलब मतलब यह है कि मान लिजे अगर memorandum में लिखा हुआ है कि board of director borrowing कर सकते हैं 1000 करोड रुपीज ठकी और उसके उपर member exercise करेंगे borrowing power 1000 करोड से उपर अब board of director already borrowing कर चुके थे 900 करोड की अब resolution पास हुआ जिसमें कहा गया कि हम board of director की power 1000 करोड की पावर को कम करके कह रहे हैं 400 करोड तो board of director के पावर कितनी कर दी गई 400 करोड कर दी गई 1000 से गटाकर 400 करोड कर दी गई चीक है सवाल उठा वो borrowing already 900 करोड की exercise हो चुकी है तो फिर उसका क्या होगा लौ कहता है जो काम हो चुका है मान के चलो अगर यह regulation दुबारा ना आती members के द्वारा 400 करोड वाली तो पहली regulation 1000 करोड की थी उसको देखके 900 करोड की borrowing की गई तो valid है कोई दिक्कत नहीं है यानि कि regulation in the general meeting invalidate नहीं करेगी कोई prior act of the board of director को जो तब valid होता जब यह regulation नहीं थी चीक है चले फिर अब यह power ऐसी है जो बोड मीटिंग में ही exercise की जा सकती है कौन-कौन सी पभिशेर से रिलेटेटड पावर्स है बिजनेस से रिलेटेड पावर्स है शेर से रिलेटेट आखके formation नहीं board meeting होनी चाहिए और दिकन को सकती है इस्यूoff security से रइलेटट पावर शेयर सीजुकरने है युल बोर्ड मीटिंग में एक्सराइज की जा सकती है अगेंन के वल बोर्ड मीटिंग में ही एक्सराइज की जा सकती है लेघति भाद भी चले फिर लोन से रिलेटेड पावर की अगर मैं बात करूं तो फिर चाहे बॉर्वाइंग हो इन्वेस्टमेंट हो लोन सो गारेंटी और सेक्यरिटी हो यह सब भी बोर्ड मीटिंग में ही एक्सेस की जा सकती है उसके बाद बिजनस से रिलेटेड पावर डाइवर्सिफिकेशन बिजनस बिजनस के डाइवर्सिफिकेशन बोर्ड मीटिंग के अंदरी अमल्गमेशन टेक ओवर अप्रूबल ऑफ फानेंशल स्टेट्मेंट पॉलिटिकल कांट्रिबूशन अपॉइंट्मेंट अब्लिक रिमूवल अप दा की एम पी और अपॉइंट्मेंट अब इंट गुर्णिम्ट गडलंटी ओव अफ लोनस और गारंटी और सेक्यरிटिए जिक को जी इन यह सैप्रीट्च बन गया वी मुंड एस ने के लिए इक सेपरेटिन बनाओ आ रहू है मली इतसक्ष स्क्शन के लिए तो जब जब लोन गारेंटी सेक्यूरिटी इंवेस्टमेंट की बात करता हूं 179 नहीं लगेगा 186 लगेगा 186 में जाना पड़ेगा यहां पर हम नहीं आ सकते हैं जब जब मैं LG SI की बात करूंगा अब रह गया किवल बॉरॉइंग बस यहां पर रह गया बॉरॉइंग बॉरॉइंग से रिलेटेट पावर जो है वो डेलीगेट की जा सकती है क्योंकि यह तीनों के उपर तो यह सक्षन नहीं नहीं लग रहा छोड़ दो इसे तो चिक है बॉरॉइंग से रिलेटेट पावर डेलीगेट की जा सकती है वाइब बॉर्ड रेजलूशन एट बोर्ड मेंटिंग पास करके किसको दी जा सकती है किसी भी कमिटी ऑफ डेरेक्टर या एमडी को या मैनेजर को यह पाव डेरेक्टर अपनी बॉर्ड मेंटिंग में बाइबक कर सकते हैं 10 परसेंट पेड़ कैपिल प्लस फ्री पेड़ इकुटी कैपिल प्रेफरेंस का बाइबक यह नहीं कर सकते तो पेड़ इकुटी शेर कैपिल प्लस फ्री रिजर्व प्लस सेक्योरीड प्रीमें क्योंकि प् सेक्शन तो वो यहां पर 179 में कवर नहीं होगा तो यह थी हमारी आज की बूर्ड मीटिंग के पहली क्लास ठीक है जी तो अब मिलेंगे अगली क्लास के अंदर जहां हम 180 से लेकर 186 तक कवर कर देंगे तैंक यू बाबाइ टेक क्यार तो यह बूर्ड मेटिंग पर दो क्लास से लगेंगी धन्यवाद